नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज हम आपको इस video में बताने वाले हैं क्रेडिट कार्ड के बिल पेमेंट के बारे में। दोस्तों, जब भी आपका Bill Generate होता है तो आपके मन में ये सवाल रहता है कि हम अपने क्रेडिट कार्ड का जो बिल है कितने टाइम के पहले पैड करें कि हमें कोई भी फाइन चार्ज और हमारे सिविल में कोई इफेक्ट ना आए। और आपके सामने दो बिल शो करते हैं, पहला आपका Minimum bill और दूसरा आपका Total bill. एक ही बिल में लग के आपको दो टाइप के आपके पास बिल आते हैं और वहाँ पे आप लोग काफ़ी सोच में पड़ जाते हो कि हमें इसमें कौन सा Bill Paid करना चाहिए और हमें किस डेट के पहले Bill Paid करना चाहिए जिससे हमारा सिविल स्कोर ख़राब ना हो। तो इस video में आज हम आपको समझाने वाले हैं और बताने वाले हैं कि आपको ऐसी कौन-कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए और अपने बिल का पेमेंट जो है किस तरीके से और किस टाइम के पहले करना चाहिए। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस video को शुरू से लेके अंत तक वॉच करना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब भी आप H D F C bank, S B I, Kotak, R B L, other other bank card apply करते हो तो बैंक आपका एक टाइम पीरियड देता है, जैसे कि आपका Bill Generate होने का एक डेट, अ, दे-, अ, आपको दिया जाता है। आप उस डेट को चेंज भी करवा सकते हो और आपको Bill Paid करने का एक लास्ट डेट बैंक आपको देता है। आपके बिल में आपका एक Minimum bill और एक Total bill लग के आता है। जैसे कि मान लो आपने इस मंथ में चालीस हज़ार रुपये का खर्च किया, कोई भी सामान परचेस किया, तो आपका जो बिल है वो नेक्स्ट मंथ में आएगा। अब यहाँ पे अगर आपने इस मंथ में चालीस हज़ार खर्च किया है तो आपका नेक्स्ट मंथ में आपका टोटल और Minimum bill आपके सामने बन के आएगा। Total bill का मतलब होता है कि अगर आपने कोई EMI पे कोई प्रोडक्ट लिया है, कोई सामान लिया है, आपने कोई EMI convert करवाया है, तो वो आपका जो पूरा EMI जो होता है आपका मंथली मंथली ज्वाइन होके आपका प्लस होके आएगा। और मिनिमम मतलब कि छोटा अमाउंट, स्मॉल अमाउंट। तो यहाँ पे बैंक आपको दो ऑप्शन देता है कि आप अगर Minimum bill Paid करते हो तो कोई आपको दिक्कत नहीं होगा और अगर आप Total bill Paid करते हो तब भी कोई दिक्कत नहीं होगा। बट यहाँ पे रियलिटी जो, जो रियलिटी सत्य है ये शायद आप लोगों को बहुत कम लोग बताते हैं और बैंक कभी इस पे जो है गौर करके आपको नहीं समझाता है। तो यहाँ पे जो Minimum bill होता है, Minimum bill का मतलब ये है कि मान लो आपका बिल जो है चालीस हज़ार रुपये का जनरेट हो गया है। अब मान लो आपका बिल चालीस हज़ार जनरेट हुआ है टोटल और आपका जो Minimum bill है वो बारह हज़ार तीन सौ रुपये का हुआ है। तो अब यहाँ पे आप लोग के सामने बैंक ए ऑप्शन दे देगा कि चलो आप बारह हज़ार तीन सौ रुपया पैड कर दो और आपको चालीस हज़ार रुपया पैड न करके आप Minimum bill बारह हज़ार तीन सौ रुपया पैड कर दो तो आपका जो बिल है पूरा पैड हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे सवाल ये आ चुका है कि अ-, अगर आप बारह हज़ार तीन सौ रुपये अगर आप पैड कर देते हो आप जो है चालीस हज़ार पैड न करके आप आप अगर छोटा अमाउंट पैड करते हो तो यहाँ पे आपका चालीस हज़ार में से जो बारह हज़ार तीन सौ रुपये माइनस आपका बैंक जो है करके बाकी का जो अमाउंट बचेगा उस पर आपका इंटरेस्ट जोड़ देगा नेक्स्ट बिल जब आपका जनरेट होगा। अब वहाँ पे आपको इंटरेस्ट का मतलब क्या, आपको जीएसटी और जब Bill Generate होता है उसका फाइन चार्ज सब कुछ मिला जुला के आपको कम से ना कम हज़ार से पंद्रह सौ रुपया उसमें बैंक जोड़ से जोड़ के आपसे जो है बिल लेगा नेक्स्ट मंथ में। अब यहाँ पे बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती है। बैंक जब आपका Bill Generate करेगा फाइन चार्ज लगा के, क्योंकि आपने मिनिमम पैड किया था, आपने टोटल पैड नहीं किया। अगर आप टोटल पैड करते चालीस हज़ार तो कोई नेक्स्ट मंथ में कोई फाइन चार्ज नहीं लगता। बट यहाँ पे बैंक तो आपको फाइन चार्ज लगाया ही लगाया है, आपके सिविल में भी इफेक्ट डालेगा क्योंकि आप Total bill Paid नहीं कर रहे हो। तो इस इस केस में क्या होगा, अगर आप ऐसे ही तीन से चार मंथ अगर करते रहोगे तो आपका जो कार्ड है, जो आपका एटीएम विड्रॉल लिमिट होता है, बैंक उसे जीरो कर देगा, क्योंकि आप जो है हमेशा मिनिमम पैड कर रहे हो, आपका सिविल भी में सिविल में भी इफेक्ट आएगा और आपको ऊपर से प्रॉब्लम भी होगा। और बैंक आपको प्रे अप्रूव ऑफर जैसे कि लिमिट इंक्रीज होना और ऐसा कोई इंस्टा लोन, ऐसा कोई ऑफर भी आपको बैंक नहीं देगा। इस हाल में आपके पास तरह तरह के प्रॉब्लम आएंगे। अब यहाँ पे अगर आप Total bill हमेशा पैड करते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, हमेशा आप लाइफ में खुश और हैप्पी रहोगे। अब यहाँ पे आ गया बात, हमें बिल कब पैड करना चाहिए। देखिए, जैसे कि मान लो आपका बिल हर मंथ के पाँच तारीख को चाहे जनरेट होता है, चाहे दस तारीख को होता है, चाहे सात को होता है, चाहे पंद्रह, चाहे बीस को, चाहे आपका बिल जिस मंथ में जनरेट होता है, बैंक उससे पंद्रह से बीस दिन बाद आपको पैसा पैड करने के लिए टाइम पीरियड देता है। अब जैसे कि मान लो अगर आपका जो टाइम है, पीरियड है, अगर मान लो आपका जो टाइम आ चुका है नेक्स्ट मंथ का और आप इस मंथ में जो आपका बिल बना है और उसको पैड करने के लिए आपका जो टाइम दिया बैंक आपको कि आप हमारा जो बिल है करीब पंद्रह तारीख या बीस तारीख को पैड कर दो या दस तारीख को पैड कर दो, तो आपका जो डेट रहता है, लास्ट डेट रहता है बिल पैड करने का, उससे आप जो है करीबन चार से पाँच दिन पहले बिल पैड कर देना, क्योंकि जो आपका अमाउंट रहता है वो वहाँ पे अपडेट होने में तीन से चार वर्किंग दिवस लगता है। संडे सैटरडे का आपका काउंटिंग नहीं होता है। अगर आप कल आपका लास्ट डेट है, अगर आप आज पैसा पैड करते हो तभी आपको कोई फाइन चार्ज नहीं लगेगा। जिस डेट पे आपका अमाउंट आपने पैड किया है उसी डेट का वहाँ पे शो करेगा। बट इससे क्या है कि थोड़ा से आपको भविष्य में थोड़ा से आपको और दिक्कत हो सकती है। तो इसीलिए मैं आपको एक रियलिटी बताऊंगा कि आप हमेशा अपने बिल को इसी तरीके से पैड कीजिए। मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कभी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा और आप हमेशा खुश रहोगे और आपका लिमिट भी इंक्रीज होगा, बैंक आपको ऑफर भी देगा। तो ये है पूरा तरीका बिल पैड करने का, क्रेडिट कार्ड यूज करने का तरीका मैंने आपको बताया। शायद आपको इस video में मैं पूरी तरीके से समझा पाया हूँ, बता पाया हूँ। अगर आपको ये video अच्छा लगा इसे लाइक करना, शेयर करना, क्या मैंने आपको इस video में समझा पाया हूँ, यही बताना। video कैसा लगा, बस इतना ही कहना था। फिर मिलेंगे नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।